हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग देखने वाले हैं जो cbse के तरफ से सैंपल पेपर रिलीज किया गया है class 10th के लिए, सेशन 2021-22 के लिए, टर्म 1 एग्जाम के लिए, जो आपको नवंबर दिसंबर में होने वाला है। उसके लिए जो सैंपल पेपर है इसको सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि इसका क्या पैटर्न रहने वाला है, किस टाइप का क्वेश्चंस पूछा जाएगा और कितने यहाँ पे सेक्शन में पूछा जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे बोल रहा है कि ये जो है वो टोटल 3 पार्ट्स में होगा, A B and C, 3 parts में होगा। फर्स्ट पार्ट्स में जो आपका क्वेश्चंस होगा वो 20 क्वेश्चंस होगा, 1 से लेकर के 20 तक, जिसमें से आपको 16 ही बनाना है, टोटल 20 नहीं बनाना है। मीन्स यहाँ पे आप लोगों के लिए cbse ने थोड़ा और इजी कर दिया है कि अगर आपको कोई 4 क्वेश्चंस नहीं आता है तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आप कोई भी 16 क्वेश्चंस यहाँ से सॉल्व कर ले, आपका 16 मार्क्स आ जाएगा। अब क्या होगा अगर आप 17 क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे तो आगे हम आपको बताएंगे। सेकेंड है आपके यहाँ पे सेक्शन बी में, सेक्शन बी में भी आपको क्या है, यहाँ पे भी 20 क्वेश्चंस होगा, बट अगेन यहाँ पे भी आपको 16 ही क्वेश्चंस बनाना है, 16 क्वेश्चंस यहाँ पे भी बनाना है। और थर्ड पार्ट्स में जो होगा यहाँ पे 10 क्वेश्चंस गिवन होगा और उसमें से आपको 8 क्वेश्चंस ही बनाना है। मीन्स टोटल आपका कितना हो गया, 16 प्लस 16 प्लस 8 मीन्स 40 क्वेश्चंस आपको सॉल्व करना है। मीन्स ये हो गया कि 50 में 40 सॉल्व करना है, ठीक है, मीन्स 40 आउट ऑफ 50, 50 क्वेश्चंस में से 40 क्वेश्चंस आपको सॉल्व करना है। बट सेक्शन ए से 16, सेक्शन बी से भी 16 और सेक्शन सी से 8 करना है, ठीक है। अब सबसे पहले हम लास्ट में आपको बताएं कि अगर आप 17 क्वेश्चन सॉल्व कर देते हैं तो क्या होगा। अब और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा भी होंगे जो हो सकता है कि 20 में 20 कर दे, उसको पता ही ना चले, उस सिचुएशन में क्या होगा वो भी हम आपको बताएंगे। बट पहले हम लोग कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं सेक्शन ए का, ठीक है। हम तो यहाँ पे भी सारा ही क्वेश्चंस बताएंगे क्योंकि यहाँ पे आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। अब सबसे पहले हम लोग क्वेश्चंस नंबर 1 देखते हैं। यहाँ पे क्या बोल रहा है, the ratio of LCM and HCF, means आपको एलसीएम और एचसीएफ का रेशियो चाहिए, बट किसका एलसीएम और एचसीएफ का? यहाँ बोला है least composite number and least prime number. अब पहले आपको ये पता होना चाहिए कि लीस्ट प्राइम नंबर और लीस्ट कंपोजिट नंबर होता क्या है। देखो लीस्ट कंपोजिट नंबर जो है वो 4 होता है और लीस्ट प्राइम नंबर है वो 2 होता है। अब जिसको ये पता है वो तो इसको इजीली सॉल्व कर लेगा। अब अगर आप 4 और 2 का एलसीएम निकालो तो दिखेगा कि एलसीएम कितना आ रहा है आपके पास 4, ठीक है, और इसका एचसीएफ निकालोगे तो 2 ही आएगा। 4 और 2 का एलसीएम 4 आएगा और एचसीएफ 2 आएगा। अब इसको आप डिवाइड करोगे तो कितना आ गया, और उसी का रेशियो बोल रहा था, हम लोग यहाँ पे लिख लिए तो यह आ जाएगा टू अपॉन वन, जिसको आप रेशियो में लिख सकते हैं टू इस टू वन।
तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी आपका करेक्ट होगा। अब हम लोग सेकेंड देख रहे हैं, सेकेंड में क्या है, the value of k for which the lines 5x plus 7 equals to 3 and 15x plus 21 equals to k coincide is। अब ये दोनों लाइन कोइंसाइड कर रहा है, कोइंसाइड का सिचुएशन में क्या होता है, a1 upon a2 equals to b1 upon b2 equals to c1 upon c2, यही होता है। अब यहाँ पे आपको करना ये है कि यहाँ पे देखना है कि देखो यहाँ पे अगर आप इजीली देखोगे तो क्या होगा, 5 का 3 टाइम्स कर रहे हैं 15 आ रहा है, 7 का 3 टाइम्स कर रहे हैं तो 21 आ रहा है, तो 3 का आप कितने टाइम्स करोगे, 3 टाइम्स तो कितना हो जाएगा 9। मीन्स यहाँ पे आपका आंसर डायरेक्ट निकल के आ जाएगा। ये चीज़ आप देख सकते हैं। अगर आपको ये चीज़ें नहीं पता चल रहा है तो आप इसका हेल्प लेकर के भी सॉल्व कर सकते हैं, बट यहाँ पे mcq है तो ध्यान रखें जितना इजी से इजी वे आप सॉल्व कर सकते हैं वही माइंड में रखें, ठीक है। चलो अब हम लोग देखते हैं questions number third. Questions number third में क्या है, a girls walk 200 metre towards east and then 150 metre towards north. अब पहले ये देख लो ईस्ट किस साइड होगा और नॉर्थ किस साइड होगा। यहाँ देखो, यहाँ से इस साइड हो जाएगा नॉर्थ और इधर साउथ होता है, इधर ईस्ट और इधर वेस्ट, तो हम लोग को ईस्ट साइड लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ईस्ट साइड कितना बोला है 200 मीटर, इधर हम लोग 200 मीटर ले लिए और इस साइड बोला है आपका 150 मीटर। अब आगे फाइंड क्या करना है, the distance of a girls from starting point to starting point. अब स्टार्टिंग पॉइंट और फाइनल पॉइंट में उस गर्ल्स का डिस्टेंस फाइंड करना है। मींस एक्चुअल में अगर आप इसको फिजिक्स में बोलते हैं तो डिस्प्लेसमेंट एक्चुअल में आपको फाइंड करना है, बट यहाँ पे हाइपोटेनस है, राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। अब देखो आप इसको इजीली कैसे सॉल्व कर सकते हैं। इसको 200 का हम 20 लेते हैं और 150 का हम लोग 15 लेते हैं केवल। इससे क्या होगा, लास्ट में जो आंसर आएगा उसमें एक जीरो हम लोग लगा देंगे। तो 20 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, हाइपोटेनस निकालते हैं 400 प्लस 15 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 225। इसको अगर आप ऐड करोगे तो आ जाएगा 625 और 625 जो होता है उसका स्क्वायर रूट कितना होता है 25, और एक जीरो हम लोग यहाँ पे छोड़ रखे थे तो एक जीरो यहाँ पे हम लोग डाल देंगे। मीन्स एक्चुअल में आपका आंसर कितना आ गया 250 मीटर आंसर हो गया। तो ये थ्री क्वेश्चंस हो गया। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट थ्री क्वेश्चंस। यहाँ पे देखो, यहाँ पे सिंपली फोर क्वेश्चंस में क्या बोल रहा है, the length of a diagonal of a rhombus is 24 and 32, then length of a altitude of a rhombus. यहाँ पे आपको अल्टीट्यूड फाइंड करना है, मींस हाइट फाइंड करना है, और यहाँ पे आपको डायगोनल गिवन है। सबसे पहले देखो इसको कैसे करते हैं। सबसे पहले एक रोम्बस बना लो आप, ठीक है, ये रोम्बस दिख रहा है आपको। आपको ये चीजें हाइट फाइंड करना है और आपके पास गिवन क्या है, ये दोनों डायगोनल का लेंथ गिवन है। अब आपको पता होना चाहिए कि एरिया ऑफ रोम्बस होता क्या है। एरिया ऑफ रोम्बस होता है one by two into D one into D two, diagonal का मल्टीप्लीकेशन और वन बाई टू। और एक और एरिया होता है सेम रोम्बस का, जिसमें हम लोग बोलते हैं बेस इंटू हाइट। जो आपका पैरेललोग्राम का एरिया होता है ना, वही एरिया इसका भी हो सकता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बेस इंटू हाइट। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे बेस इंटू हाइट। अब हाइट तो आपको फाइंड करना है, बट बेस आपके पास है नहीं। यहाँ पे डी वन गिवन है, डी टू गिवन है, बेस नहीं गिवन है। अब आपको सबसे पहले बेस फाइंड करना होगा। कैसे करेंगे देखो, ये अगर टोटल आपका कितना है 32, तो 32 का हाफ कितना हो जाता है 16। ये पोर्शन आपका 16 बच गया और ये आपका कितना है 24, तो ये कितना आ जाएगा 12। अब ये दिख रहा है यहाँ पे ऑलवेज जो है रोम्बस बीच में 90 डिग्री का एंगल बनाता है, तो ये एक आपका राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पे फॉर्म हो गया और राइट एंगल ट्रायंगल में ये 12 ये 16, तो आपको इसको फाइंड करना है पहले हाइपोटेनस को। हाइपोटेनस मीन्स कितना हो जाएगा 16 का स्क्वायर प्लस 12 का स्क्वायर। 16 का स्क्वायर कितना होता है 256 प्लस 12 का स्क्वायर होता है 144। इसको ऐड करोगे तो ये 400 आएगा और इसका वैल्यू कितना आ जाएगा 20। मीन्स अब आपके पास साइड आ चुका है, ठीक है, जिसको हम लोग बेस बोल रहे थे। अब आपका वैल्यू फाइंड हो जाएगा। वन बाई टू डी वन का वैल्यू पुट करो। डी वन का वैल्यू आपके पास कितना है 24 एंड सेकेंड है 32 इक्वल्स टू, यहाँ से आप 20 कैलकुलेट कर चुके हैं, ये 20 हो गया और एच वन है। कैंसिल करो फटाफट से, यहाँ से ये हो जाएगा 12, इधर कैंसिल करो फोर फाइव जार एंड फोर थ्री जार। अब एक्चुअल में थर्टी टू इंटू थ्री ये हो गया 96 और 5 इधर डिवाइड करो, ये हो गया आपके पास एच। अब आज को अगर आप डिवाइड करोगे 96 को 5 से तो आ जाएगा nineteen point nineteen point one means two. ये आपके पास ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। तो यहाँ पे क्या है, क्वेश्चंस को डिपेंडेंट ज़्यादा बना दिया, और जब भी क्वेश्चंस ज़्यादा डिपेंडेंट होता है ना तो थोड़ा सा आप इसको बोल सकते हैं मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पे आपको बेस भी नहीं गिवन था। तो ये क्वेश्चंस आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं questions number fifth. Two fair coin are tossed, दो कॉइन को टॉस किया जाता है। What is the probability of getting the most one head, at most one head. अब यहाँ पे देखना, आपको एक चीज समझना है, अगर कभी भी एट मोस्ट बोल रहा है, at most means maximum to maximum one he head हो सकता है, और एटलीस्ट बोलता है मीन्स मिनिमम होता है। तो यहाँ पे एट मोस्ट बोल दिया। अब सबसे पहले दो कॉइन का सैंपल स्पेस क्या होगा, H H H T T H and T T. अब यहाँ पे देखो आप कि यहाँ पे एटमोस्ट वन हेड मीन्स जिसके पास मैक्सिमम वन ही हेड होना चाहिए, इसके पास वन हेड है, इसके पास भी वन हेड है, इसके पास नहीं है तब भी लेंगे क्योंकि मैक्सिमम वन होना चाहिए, मिनिमम कितना भी हो सकता है, मिनिमम में जीरो भी हो सकता है, तो जीरो वाला लेंगे, यहाँ पे कोई हेड नहीं तब भी लेंगे, बट यहाँ पे डबल हेड है तो इसको केवल नहीं लेंगे। तो यहाँ पे आपका फेवरेबल आउटकम कितना आ रहा है थ्री, और टोटल आउटकम कितना था फोर, तो ये आपका कितना आ गया three upon four, option number A आपका करेक्ट हो जाएगा। और अब क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लो, यहाँ पे बोल रहा है ये जो दोनों ट्रायंगल है वो सिमिलर है, if A M and P N are altitude of a triangle this and this respectively, then A B square और P Q square nine four upon nine है, मीन्स फोर इज टू नाइन है, तो आपको ए एम और पी एन फाइंड करना है। अब देखो यहाँ पे आपको एक थ्योरम पता होना चाहिए, पहले तो आपको थोड़ा सा फिगर बता, बना के बता दे रहे हैं कि एक्चुअल में ये क्या पूछना चाह रहा है आपसे। ये बोल रहा है ए बी सी कोई ट्रायंगल है, ए बी सी एंड यहाँ पे है पी क्यू आर। अब इसका कोई साइड का ये गिवन है आपके पास, ए बी स्क्वायर और पी क्यू स्क्वायर का रेशियो गिवन है, A B square, A B square और पी क्यू स्क्वायर का रेशियो गिवन है आपके पास फोर इज टू नाइन। अब यहाँ पे आपको पूछ रहा है ए एम का स्क्वायर और पी एन का स्क्वायर, मीन्स यहाँ पे ए एम होगा और ये पी एन, इसका स्क्वायर पूछ रहा है, ए एम का स्क्वायर एंड पी एन का स्क्वायर, पी एन, ठीक है, इसका स्क्वायर का रेशियो आपसे पूछ रहा है। अब देखो आपको एक थ्योरम पता होना चाहिए, उस थ्योरम में क्या होता है कि इस जितना साइड का स्क्वायर का रेशियो होता है वो इक्वल होता है इसका मीडियन का, या आप इसको ए एम जो है यहाँ पे इसका स्क्वायर का रेशियो का। तो अगर ये स्क्वायर का रेशियो फोर इज टू नाइन है तो ये भी फोर इज टू नाइन ही होगा, चेंजेस नहीं होगा, मीन्स ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब देख लो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number seven, seven number question में क्या है, if two sine square beta minus cos square beta equals to two then beta का वैल्यू, आपको बीटा का वैल्यू सिंपली फाइंड करना है। अब इसको आपको करना कैसे है वो देखो, क्योंकि यहाँ पे mcq क्वेश्चंस आप सॉल्व कर रहे हैं। यहाँ पे जो वैल्यू गिवन है ना उसको पुट करो बीटा के प्लेस पे, जिससे वैल्यू सेटिस्फाई हो जाएगा उसी को टिक कर देना है। अब यहाँ पे जीरो है तो साइन जीरो, जीरो का वैल्यू कितना हो जाएगा, यहाँ पे पहले लिख लो two sine square beta minus cos square beta equals to, यहाँ पे जीरो पुट करो, जीरो पुट करोगे तो ये टोटल टर्म जीरो हो जाएगा, और यहाँ पे जीरो पुट करोगे तो यहाँ पे कॉस जीरो का वैल्यू वन होता है, इट मीन्स माइनस वन आया केवल, तो इक्वल नहीं हुआ, राइट साइड टू है। सेकंड आप नाइन्टी पुट करो, नाइन्टी पुट करोगे तो देखो यहाँ पे यहाँ 90 अगर पुट करोगे तो साइन 90 का वैल्यू कितना होता है 1, और 1 का स्क्वायर 1 मीन्स 2 हो गया, यहाँ पे 2 इंटू 1 2 माइनस कॉस 90 का वैल्यू 0, मीन्स यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये 2 हो गया और ये 0, तो 2 माइनस 0 0, राइट साइड भी 2 ही है, तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा। अब क्वेश्चन नंबर 8 देखो क्या बोल रहा है, prime factor of a denominator of a rational number with the decimal expansion. ये एक डेसिमल एक्सपेंशन दिया हुआ कितना है 4 4.123। अब देखो, अब अगर कोई स्टूडेंट इसका डेसिमल एक्सपेंशन फाइंड करता है और फिर उसका जो डिनोमिनेटर में आता है उसको सॉल्व करता है, तो इसमें से कोई भी आंसर आपको नहीं मिलेगा। तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ जो भी नंबर गिवन है उससे ये चेक करना है कि देखो नीचे क्या आने वाला है आपको, इसको अगर हटाओगे तो नीचे 1000 ही आएगा। ये देखना है 1000 जो आपका है वो कौन कौन से नंबर से डिवाइड हो सकता है सिंपली। तो देखो 2 से डिवाइड हो सकता है, 3 से नहीं हो सकता, ये नहीं होगा। यहाँ 2 3 5 है, ये भी नहीं होगा। यहाँ पे 2 एंड 5 है तो 2 एंड 5 हो सकता है, और 3 एंड 5 तो 3 है तो नहीं हो सकता, मीन्स ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। ऐसे ही आपको चेक करना है। और 9 number question, the line x equals to A and y equals to B R. अब देखो यहाँ पे बोल रहा है कि कोई x equals to A line है और y equals to b, इसको पहले आप ड्रॉ करो। ये आपका x एक्सिस और y एक्सिस का हो गया। अब यहाँ पे अगर x इक्वल्स टू ए है, x इक्वल्स टू ए होने का मतलब क्या हो गया कि ये x के एक्सिस पे 2 कहीं वैल्यू होगा, तो यहाँ सपोज कर लेते हैं ये 2 कहीं यहाँ पे होगा और यहाँ पे होगा, तो इसको आप लाइन ड्रॉ करो, एक लाइन ये हो गया x equals to 2, y equals to b है, y equals to b means ये b वैल्यू y एक्सिस में होगा और y एक्सिस में इधर सपोज कहीं कि ये b वैल्यू यहाँ पे होगा। तो अब यहाँ पे देखो कि ये दोनों अगर आप लाइन ड्रॉ कर रहे हो तो ये क्या हो रहा है, एक दूसरे को क्या कर रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है ना, तो इंटरसेक्ट हो रहा है तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ए, इंटरसेक्टिंग। पैरेलल तो नहीं है, ओवरलैपिंग भी नहीं है और नन ऑफ द अबव तो फिर नहीं होगा। तो ये समझ में आया आपको कि कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस, क्वेश्चंस नंबर 10 हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे क्या है, the distance of a point A from origin, origin से इसका डिस्टेंस कितना होगा। अब ओरिजिन कहने का क्या मतलब हो गया कि 0 0 और एक आपका पॉइंट हो गया माइनस फाइव और सिक्स। अब डिस्टेंस आप कैसे निकालते हो, सपोज एक ए है और एक बी है, तो आप इसको root under this much minus this much का स्क्वायर, अब माइनस फाइव माइनस जीरो का होल स्क्वायर कितना होगा, मीन्स एक्चुअल में माइनस फाइव बचा और माइनस फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा twenty five plus six minus zero, six minus zero का होल स्क्वायर कितना होगा, six minus zero means six और सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स। अब इस दोनों को अगर आप ऐड करोगे तो five plus six eleven one two three five one six, root sixty one आएगा। रूट सिक्सटी वन यहाँ पे कहाँ पे है, ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो ये सिंपली आपको डिस्टेंस फाइंड करना है कोऑर्डिनेट में से, वो तो फाइंड ही कर सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर 11 यहाँ पे बोल रहा है A square equals to twenty three upon twenty five, then it.
मीन्स यहाँ पे बोल रहा है कि तब ए क्या होगा, ए एक रेशनल होगा, इरेशनल होगा, हॉल होगा या फिर इंटीजर होगा। समझो A square equals to twenty three upon twenty five है, तो आपको ए पूछ रहा है, इट मीन्स आप इसको क्या करोगे, twenty three upon twenty five. अब यहाँ से आप देखो कि ये रूट ट्वेंटी थ्री रूट में ही रहेगा और इससे बाहर फाइव आ जाएगा। मीन्स एक्चुअल में अगर आप देखो तो ये वैल्यू जो है वो रूट में ही है, और अगर कोई भी नंबर रूट में है इसका मीनिंग है कि वो एक इरेशनल नंबर है, कोई भी ज़्यादा माइंड नहीं लगाना, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लो आप, if the LCM of x और 18 इज 36, एलसीएम 36 है और एचसीएफ आपका 2 है। अब आपको फाइंड करना है x का वैल्यू। इससे इजी क्वेश्चंस क्या मिलेगा आपको, सिंपली यहाँ पे ये करना है x into eighteen product of number into आपको LCM into HCF means 36 into two, direct cancel करो 18 से 2 जार, तो x का वैल्यू कितना आ गया 4, 4 ये आ गया। ठीक है, तो यहाँ तक हम लोग अभी 12 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। मे बी ये वीडियो आपका 15 से 20 मिनट तक बन गया होगा। तो अब आगे जो इसका क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट पार्ट में आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और हाँ अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट पार्ट में बहुत ही जल्द।